Namaskar, GharKaZaika with khushbu में आपका स्वागत है। गर्मी का मौसम आ गया है और गर्मी के मौसम में Lassi ना पिए तो गर्मी का मज़ा ही नहीं। तो गाइस, मैं आज आपके लिए Lassi की रेसिपी लेकर आई हूँ। मैं आज आपको दो तरह की Lassi की रेसिपी बताऊंगी। तो ज़्यादा बातें ना करते हैं और स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और मैंने इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को लास्ट में नोट कर दिया है, आप वहाँ से चेक कर लें। मैं आपको ठंडी ठंडी Lassi सेकेंडों में बनाना सिखाऊंगी। तो इसके लिए एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें पाउडर शुगर ऐड करेंगे। ये पाउडर शुगर मैं चीनी को पीस कर बनाई हूँ और ये मेरे घर में हमेशा रहता है। तो मैं यहाँ पे आपको दो ग्लास Lassi बना रही हूँ, तो उसमें दो ग्लास पाउडर शुगर ऐड करेंगे। ये परफेक्ट है। और अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसे ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। हो गया Lassi तैयार। मैंने कहा था ना, मैं आपको सेकेंडों में Lassi बनाना सिखाऊंगी। अब मैं इसे ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। इसमें बर्फ़ भी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने दही को पहले से ही ठंडा कर दिया था। अब मैं इसमें ठंडाई पाउडर ऐड करूँगी, जिसमें बादाम है, किशमिश है, खोआ है, सौंफ है। इस सारे इंग्रेडिएंट्स को मैं लास्ट में नोट कर दी हूँ, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और दूसरी तरह का मैं बनाऊँगी, उसमें मैं मलाई ऐड करूँगी। तो मलाई को थोड़ी सी फेंट लेंगे और Lassi के ऊपर ऐड कर देंगे। लीजिए, इसे हम Lassi पे ऐड कर देते हैं और ऊपर से ठंडाई पाउडर और थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ भी ऐड कर देंगे। हमारी Lassi तैयार है पीने के लिए। अब आप इसमें से एक उठा सकते हैं क्योंकि ये तैयार हो गया है। I hope आपको मेरी Lassi वाली वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और SHARE करना ना भूलें और हमें COMMENT करके बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है। और सबसे ख़ास बात, अगर आप मेरे चैनल पर आ गए हो तो मेरे चैनल को SABSCRIBE किए बिना मत जाइए। प्लीज़ मेरे चैनल को SABSCRIBE कर दीजिए ना, क्योंकि SABSCRIBE करने पे पैसा नहीं लगता, बट मेरा हौसला ज़रूर बढ़ता है आगे काम करने को।
आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है कनौजिया खुशबू वन डबल टू। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and Namaskar.